आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं bollywood की कुछ खास खबरें। एयरपोर्ट पर फैन की दीवानगी देख रो पड़ी तमन्ना भाटिया, विजय वर्मा को भी होने लगेगी जलन। जी हाँ, साउथ से लेकर bollywood तक एक्ट्रेस तमन्ना भाटिया के हुस्न का जादू फैंस के दिलों पर खूब चलता है। तमन्ना के लाखों चाहने वाले हैं, लेकिन एयरपोर्ट पर उन्हें एक ऐसे फैन मिली जिसकी दीवानगी देख तमन्ना भाटिया रो पड़ी। जी हाँ, इस फीमेल फैन का प्यार देखकर तो तमन्ना के बॉयफ्रेंड विजय वर्मा को भी उनसे जलन होने लगेगी। इस फैन से तमन्ना के प्यार में हाथ पर उनकी तस्वीर वाला टैटू भी बना रखा है। जी हाँ, बाहुबली फेम एक्ट्रेस तमन्ना जब मुंबई एयरपोर्ट पर पहुंची तो एक फैन ने उसका दिल जीत लिया। ये फैन कोई लड़का नहीं बल्कि एक महिला थी। हाथ में बुके लेकर तमन्ना से मिलने पहुंची। इस फैन ने उन्हें देखते ही पैर छू लिए, फिर बाहें फैलाकर तमन्ना ने उन्हें गले लगा लिया। दीवानगी तो देखिए, इस महिला फैन ने तमन्ना के चेहरे का टैटू अपने हाथों पर बनवा रखा था। गले मिलकर फैंस इमोशनल हो गई तो तमन्ना भी अपने आंसू नहीं रोक पाई। तमन्ना ने हाथ जोड़कर अपने फैंस से विदा ली, लेकिन वो इस प्यार से काफी इमोशनल हो गई। हालांकि इस बीच तमन्ना का दिल एक्टर विजय वर्मा पर फिदा है। हाल ही में तमन्ना ने विजय को अपने हैप्पी प्लेस बताया था। जल्द ही तमन्ना और विजय की जोड़ी ओटीटी फिल्म लस्ट स्टोरीज 2 में नजर आएगी। जी हाँ, तमन्ना और विजय को पहली बार गोवा में एक साथ छुट्टी बिताते हुए देखा गया था, तभी से दोनों के लिंकअप की खबरें आ रही है। जी हाँ, इससे पहले तमन्ना प्राइम वीडियो की romantic drama web series Ji Karda में नजर आई थी। वहीं अगस्त में तमन्ना की दो फैन पैन इंडियन फिल्में आने वाली है, जिसमें तेलुगु एक्शन भोला शंकर है। इस फिल्म में चिरंजीवी लीड रोल प्ले कर रहे हैं और कीर्ति सुरेश भी है। वहीं दूसरी Tamil action comedy film Jailer आने वाली है। इस फिल्म में रजनीकांत, मोहनलाल, जैकी श्रॉफ, शिव राजकुमार और राम्या कृष्ण जैसी बड़े स्टार्स शामिल है। ये दोनों फिल्में 1 अगस्त को सिनेमा घरों में रिलीज होगी। नोरा फतेही के डांस ने मचा दी तबाही, एक्ट्रेस ने फ्लॉन्ट किया कर्वी फिगर। जी हाँ, bollywood एक्ट्रेस और डांसर नोरा फतेही सोशल मीडिया पर खूब एक्टिव रहती है। नोरा अक्सर अपने फोटोज और वीडियोस सोशल मीडिया पर शेयर करती रहती है, जो अक्सर फैंस के दिलों की धड़कनें बढ़ा देते हैं। वहीं अब एक बार फिर से नोरा ने अपने इंस्टाग्राम पर एक बेहद ही स्टनिंग वीडियो शेयर किया है, जिसमें एक्ट्रेस ग्रीन ब्रालेट और शॉर्ट्स में दिख रही है। साथ ही वीडियो में नोरा ड्रेस बदलती हुई दिखाई दे रही है। वहीं एक्ट्रेस का ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब VIRAL हो रहा है। जी हाँ, और यूजर्स इस पर अपना अपना रिएक्शन भी दे रहे हैं। नोरा ने शेयर किया वीडियोस। बता दें कि नोरा ने हाल ही में सिंगिंग की दुनिया में अपना डेब्यू किया था, जिसमें उन्होंने सेक्सी इन my dress नाम से म्यूजिक वीडियो रिलीज किया था। एक्ट्रेस के इस वीडियो और गाने के इंटरनेट पर तहलका मचा रखा है। वहीं अब नोरा ने जो वीडियो शेयर किया है उसमें वो इसी गाने पर डांस करती हुई नजर आ रही है। एक्ट्रेस ने लिखा ये कैप्शन। जी हाँ, साथ ही एक्ट्रेस ने इस वीडियो क्लिप को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा कि इम्प्रेस करने के लिए टाइट फिट मैं गर्मियों के लिए एक मज़ेदार फ्लर्टी स्टनिंग वाइब आजमा रही हूँ। इसके आगे नोरा ने लिखा है कि आप सेक्सी इन माई ड्रेस पर वीडियोस बनाएं और मुझे टैग करें, मैं उसे अपने अकाउंट से रिपोस्ट करूँगी। जी हाँ, अपने डांस मूव्स के लिए जानी जाती है नोरा फतेही। बता दें कि नोरा फतेही इस समय bollywood में सबसे मशहूर नामों में से एक है। नोरा ज़्यादातर अपने डांस मूव्स के लिए जानी जाती है और बीते कुछ सालों में उन्होंने कई गानों में अपने एक्टिंग और डांस के दम पर उन्हें हिट में करवा दिया है। जी हाँ, वहीं इंस्टाग्राम पर नोरा के 45 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं और दुनिया भर में एक्ट्रेस की बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है। नोरा अक्सर अपने वीडियोस और फोटोज शेयर करती रहती है जो फैंस को बेहद पसंद आती है। विक्टिम कार्ड खेलना बंद करो, आलिया सिद्दीकी पर भड़की पूजा भट्ट, बोली मेरी भी शादी टूटी है। जी हाँ, बिग बॉस ओटीटी टू का सीजन टू फुल एंटरटेनमेंट की डोज दे रहा है। जी हाँ, शो में हर दिन कुछ ना कुछ ड्रामा देखने को मिल रहा है। वहीं घर में मौजूद कंटेस्टेंट्स के बीच भी काफी लड़ाई झगड़े हो रहे हैं। फिलहाल बीबी हाउस में bollywood एक्ट्रेस पूजा भट्ट और नवाजुद्दीन सिद्दीकी की अलग रह रही पत्नी आलिया सिद्दीकी के बीच काफी तनातनी भरा माहौल है। दोनों एक दूसरे पर जमकर कमेंट करती नजर आ रही है। लेटेस्ट एपिसोड में भी पूजा और आलिया एक दूसरे से भिड़ जाती है, जिसके बाद पूजा गुस्से में आलिया को कहती है कि ये विक्टिम कार्ड खेलना बंद करो। जी हाँ, पूजा भट्ट और आलिया सिद्दीकी में ठनी। लेटेस्ट एपिसोड में आलिया घर के बाकी कंटेस्टेंट्स को पूजा के डोमिनेटिंग नेचर के बारे में बताती हुई नजर आती है। वे कहती है कि वह पूजा भट्ट की गुड बुक्स में रहने के लिए उनके ऑर्डर नहीं मानेंगी। नॉमिनेशन के दौरान भी आलिया और पूजा के बीच बहस होती नजर आई। पूजा भट्ट नॉमिनेशन में आलिया सिद्दीकी का नाम लेती है। उन्हें नवाज के साथ अपने तलाक के बारे में लगातार बात करने के लिए विक्टिम कार्ड छोड़ने की सलाह भी देती है। जी हाँ, पूजा भट्ट ने नॉमिनेशन में आलिया सिद्दीकी पर साधा निशाना। नॉमिनेशन के लिए आलिया सिद्दीकी का नाम लेते हुए पूजा भट्ट कहती है, मैं पिछले एक हफ्ते में आलिया सिद्दीकी की पर्सनालिटी को लेकर काफ़ी कंफ्यूज हो गई हूँ और मैं उन्हें पढ़ नहीं पाई हूँ। पिछले 24 घंटों में मैंने उनका एक साइड देखी जो काफ़ी डरावना था। जी हाँ, जिया बेबी जैसे बच्चे आपस में लड़ते रहेंगे और कल रात आलिया उस झगड़े को भड़काने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसने बेबिका के बर्थडे के केक का एक बड़ा पीस खाने संकोच नहीं किया।
जब आप किसी को इतना नापसंद करते हैं, इतनी नफरत करते हैं, तो क्यों कर रहे हैं? आप जा रहे हैं और किसी के केक का टुकड़ा इतनी खुशी से खा रहे हैं। पूजा ने आलिया को विक्टिम कार्ड छोड़ने के दी सलाह। जी हाँ, पूजा आगे कहती है, हमारी पर्सनालिटी के बारे में ये छोटी-छोटी बातें लाइफ में हमारे व्यक्तित्व के बारे में बहुत कुछ बताती है, बड़ी-बड़ी बातें नहीं। हम, हम वही है जो हम करते हैं, ना कि जो हम कहते हैं हम जा रहे हैं करने के लिए। मैं आपको क्लियरली कुछ बताना चाहता हूँ, शादी मेरी भी टूटी है, ढेर सारी औरतों की टूटी है इसके पहले, और दुर्भाग्य से फ्यूचर में और भी बहुत कुछ होगा, लेकिन लोन विक्टिम कार्ड देखकर थक जाते हैं। जी हाँ, मैं सोचती हूँ कि अगर तुम विक्टिम कार्ड छोड़ दोगे तो तुम जिंदगी में बहुत आगे जाओगे। आलिया ने पूजा पर लगाया हर किसी को कंट्रोल करने का आरोप। जी हाँ, आलिया भी नॉमिनेशन में पूजा भट्ट का नाम लेती है, कहती है कि 90 के दशक की एक्ट्रेस बेबिका का स्पोर्ट्स करने नेगेटिविटी को बढ़ावा दे रही है और उनकी वजह से घर का माहौल खराब हो रहा है। उन्होंने आगे कहा कि उन्हें हर किसी को कंट्रोल करना और घर पर हावी होना पसंद है। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराएगी आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए MNS न्यूज़ नेटवर्क, मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज़ नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।